Hello guys, welcome to another video. इस वीडियो में हम कवर करेंगे macd indicator को और macd indicator को हम किस यूनिक तरह से यूज़ करते हैं उस चीज़ को, और कैसे इसके थ्रू आप प्राइस एक्शन को कंबाइन करके एक अच्छी स्ट्रैटेजी क्रिएट अपने आप कर सकते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं एक बात मेंशन कर दूं, अगर आप थोड़े बहुत टाइम से मार्केट को फॉलो कर रहे हो तो आपको ये पता होना चाहिए कि इससे फ़र्क नहीं पड़ता कि मार्केट ऊपर ट्रेंड कर रही है या नीचे ट्रेंड कर रही है। अगर आप एक ही डायरेक्शन में ट्रेड लेंगे, अगर आप सिर्फ बुलिश ट्रेड लेते हैं या फिर आप सिर्फ बेयरिश ट्रेड लेते हैं, तो आपकी जो ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ मार्केट में होंगी आपके लिए वो लिमिटेड हो जाएंगी। अगर आपके पास लिमिटेड ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ होंगी तो आपको थोड़ा बहुत फ्रस्ट्रेशन मार्केट में हो सकता है। इसलिए आपको अपने सेटअप के हिसाब से अपनी ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटीज़ को इंक्रीज़ करने के लिए अप ट्रेंड हो या डाउन ट्रेंड, दोनों में ट्रेड करना आना चाहिए। और एक और इम्पॉर्टेंट रिमाइंडर, इंडिकेटर्स जो हैं वो जादू की तरह काम नहीं करते हैं और ये इंडिकेटर्स आपको ओवरनाइट प्रॉफिटेबल नहीं बनाएंगे। हम कभी भी इंडिकेटर्स को ऑन their own use नहीं करते हैं, इनको बस एज अ सपोर्ट यूज़ करा जाता है और एज अ सपोर्ट उन चीज़ों के लिए जो डिसीजंस हमने प्राइस एक्शन के थ्रू ऑलरेडी डिसाइड कर दिए हैं। प्राइस एक्शन के थ्रू हम एक चीज़ को डिसाइड करते हैं, उसके बाद एज अ कॉन्फर्मेशन हम इंडिकेटर का यूज़ करते हैं। जब इंडिकेटर एज अ कॉन्फर्मेशन काम करता है तो हमारी स्ट्रैटेजी की एक्यूरेसी जो है वो फर्दर इंक्रीज हो जाती है। इसी के साथ हम स्टार्ट करते हैं अपने macd indicator को। MACD का फुल फॉर्म होता है moving average convergence and divergence. ये इसका फुल फॉर्म है। और ये करता क्या है, ये ट्रैक करता है relationship between two moving averages. इस इंडिकेटर में एक फास्ट मूविंग एवरेज रहता है, एक स्लो मूविंग एवरेज रहता है। अगर सिंपल वर्ड्स में आपको ये एक्सप्लेन करूँ मैं, तो इसको यूज़ किया जाता है ट्रेंड चेंज को कंफर्म करने के लिए या फिर ट्रेंड कंटिन्यूएशन को कंफर्म करने के लिए। हम इसको प्लॉट कैसे करते हैं वो मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम चार्ट पे चलते हैं और हम यहाँ पर अपने चार्ट पे आ गए हैं ट्रेडिंग व्यू पे, और इसमें इंडिकेटर्स पे हम क्लिक करेंगे और हम टाइप करेंगे MACD। तो आपके पास सबसे ऊपर दिखाई दे रहा है फेवरेट्स में भी मैंने फेवरेट करा हुआ है क्योंकि इसको मूविंग एवरेज कन्वर्जेंस डाइवर्जेंस, और इसको आप अप्लाई कर देंगे अपने चार्ट पे। ठीक है, तो ये आपकी स्क्रीन के बॉटम पे आ जाएगा। इसकी अगर सेटिंग्स को हम चेक करें तो हमें इसकी सेटिंग्स को एज it is रहने देना है। फास्ट लेंथ जो है फास्ट मूविंग एवरेज की वो है 12 और स्लो लेंथ जो है वो है 26। सोर्स का मतलब होता है ये क्लोजिंग प्राइसेस, क्लोज लिखा हुआ है तो ये क्लोजिंग प्राइसेस को कंसिडर कर रहा है। इसको चेंज करा जा सकता है बट हमें कोई भी चेंजेस इसमें नहीं करनी है। सिग्नल स्मूथिंग हम इसमें 9 ही रहने देंगे। इसमें जो आपको दिखाई दे रहा है ये MACD line जो है वो ग्रीन कलर की है और सिग्नल लाइन जो है दूसरी वाइट कलर की है। ठीक है, MACD line जो है वो फास्टर मूविंग एवरेज है और जो सिग्नल लाइन है वो वाइट मूविंग एवरेज है। तो ये इसके बेसिक्स होते हैं, जैसा कि आप प्राइस के साथ at the bottom of your screen देख सकते हो ये कैसे प्रोजेक्ट होता है चार्ट पे। इसके साथ साथ इसमें आपको ये बीच में जो ये रेड और लाइन ग्रीन कलर के दिखाई दे रहे हैं ये हिस्टोग्राम्स हैं। ये आपको बताते हैं जो भी ट्रेंड चल रहा है उसकी स्ट्रेंथ। अगर कैंडल्स बड़ी होंगी तो वो ट्रेंड जो है उस पर ट्रेंड में स्ट्रेंथ होगी, अगर जो फेडेड कलर्स की अगर कैंडल्स हो रही हैं तो मतलब इसका मतलब ये रहता है कि जो ट्रेंड है वो ग्रेजुअली फेड हो रहा है, ठीक है। ये ट्रेडिशनल मेथड है इसको यूज़ करने का। जो फर्स्ट ट्रेडिशनल मेथड है इसको यूज़ करने का वो है MACD का क्रॉसओवर, जो हमें रिवर्सल ट्रेड्स देता है। जैसे कि आप देख सकते हैं, अगर ये कहीं पर भी जो दो लाइंस है, MACD line और दूसरी क्या है सिग्नल लाइन, जब एक दूसरे को क्रॉस कर रहे हैं, क्रॉस ओवर हो रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल इस पॉइंट पे आप देख सकते हैं ये एक क्रॉस ओवर हो रहा है यहाँ पर, और इसी के करस्पॉन्डिंग आप Price Action में देख सकते हैं, जब ये सिग्नल दे रहा है बाई सिग्नल यहाँ पर, तो ये नीचे से जब ऊपर को कट करता है तो ये एक बाई सिग्नल हो जाता है। यहाँ पर आपको बाई सिग्नल मिला और यहाँ से प्राइस फर्दर ऊपर जा रहा है। और जब ये सेल सिग्नल देता है, यहाँ पर सेल सिग्नल दिया है इसने इस पॉइंट पे, इसी के करस्पॉन्डिंग अगर हम प्राइस में देखें यहाँ पर सेल करेंगे तो फिर ये सेलिंग आ जाती है इस पर। ये एक ट्रेडिशनल मेथड है इसको यूज़ करने का। जो दूसरा ट्रेडिशनल मेथड है इसको यूज़ करने का वो है हिस्टोग्राम के थ्रू। तो जब ये लार्ज बड़े बड़े कैंडल्स जब जो इंक्रीजिंग ऑर्डर में यहाँ पर आपको दिखाई दे रही हैं, असेंडिंग कैंडल्स अगर दिखाई दे रही हैं, तो इसका मतलब होता है कि जो मोमेंटम है प्राइस में वो इंक्रीज़ हो रहा है। इस तरह से अगर मोमेंटम इंक्रीजिंग वॉल्यूम में अगर आपको दिखाई दे रहा है, ये कट पहले से कर चुका है प्राइस को एक बार, जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं जहाँ पर इसने बाई सिग्नल तो दे दिया, इसके बाद जब ये कैंडल्स भी इंक्रीज हो रही हैं तो ये बताता है कि प्राइस जो है एक बुलिश मोमेंटम में जा रहा है और हम यहाँ पर बाय कर सकते हैं। तो ये दो मेथड्स हैं जिनसे हम इस इंडिकेटर का, macd indicator का यूज़ करते हैं। इन ट्रेडिशनल मेथड्स के थ्रू macd indicator को यूज़ करने में कोई भी चीज़ गलत नहीं है, लेकिन हम इस इंडिकेटर को इस तरह से यूज़ नहीं करते हैं। हमने ये ऑब्ज़र्व किया हुआ है कि ये इंडिकेटर जो है अगर हम इसको ट्रेडिशनल मेथड से यूज़ करें तो ये हमें सिग्नल जो है वो थोड़ा लेट मिलता है और काफ़ी बार जो है फॉल्स सिग्नल भी हमें मिल जाते हैं, क्योंकि हम Price Action का यूज़ पहले करते हैं, पहले हम Price Action को ऑब्जर्व करते हैं, उसके बाद हम इंडिकेटर को देखते हैं, तो हमें Price Action से थोड़ा पहले ही प्राइस का मूवमेंट देखते हुए हमें पहले पता चल जाता है कि प्राइस एक्चुअल में कर क्या रहा है, तो ये सिग्नल हमें लेट देता है, तो इसलिए हम इस तरह से इसको यूज़ नहीं करते हैं। तो अब क्वेश्चन ये आता है कि MACD को हम यूज़ कैसे करें। ये जानने से पहले गाइस कमेंट करना ना भूलें कि आप नेक्स्ट किस टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं, क्योंकि उसी के बेसिस पे हम डिसाइड करेंगे कि किस पर्टिकुलर टॉपिक को कैसे हम एक्सप्लेन करें। तो coming back to the point, जो बेस्ट तरीका है MACD को यूज़ करने का वो है थ्रू MACD divergence. MACD divergence सब क्या होता है, जब प्राइस चार्ट पे एक हायर हाई और हायर लो की पैटर्न फॉर्मेशन बना रहा होता है और एट the same time जब हायर हाई इसने बनाया तो MACD एक नीचे एक लोअर हाई बनाता है।
सेम लाइक RSI, जो हमने RSI वाले वीडियो में डिस्कस किया था, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो वो भी वीडियो आप चेकआउट कर सकते हैं। तो जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्राइस जो है वो हायर हाई और हायर हाइज बना रहा है, ठीक है। अब आप यहाँ से इनके टॉप्स को ज्वाइन करेंगे तो ये आप देख सकते हो, इसमें मैंने ऑलरेडी लाइन ट्रेंड लाइन draw करी हुई है, इसमें प्राइस ने एक हायर हाई बनाया हुआ है। At the same time MACD ने एक लोअर हाई बनाया है। इस चीज़ को कहा जाता है डाइवर्जेंस। इसका मतलब क्या है, ऑल्दो प्राइस ऊपर गया है, एक हायर हाई बना रहा है, बट MACD जो मोमेंटम दिखा रहा है ये बता रहा है कि जो मोमेंटम है इस स्टॉक में स्लो हो रहा है और there is a possibility that price will reverse from here, ठीक है। I hope ये बात क्लियर हो गई होगी आपको कि क्या क्या डाइवर्जेंस होता है और ये कैसे काम आता है। क्या ये एग्जाम्पल है डाइवर्जेंस का, एक बुलिश मार्केट सिनेरियो में एक बेयरिश सिग्नल का। इसके बाद आप इस पिक्चर में आप देख सकते हैं एक डाउन ट्रेंड चल रहा है, lower highs lower lows price continuously बना रहा है, बट एट the end जब यहाँ पर हम देखते हैं इन दो पॉइंट्स को हम ज्वाइन करते हैं तो एक प्राइस ने लोअर लो बनाया हुआ है ऑल्दो, लेकिन MACD ने जो है एट the same time उसी के प्राइस के कॉरस्पॉन्डिंग इसने एक हायर लो बना दिया है। तो ये इंडिकेट कर रहा है कि इस प्राइस एक्शन में, इस मोमेंट में जो मोमेंटम है वो स्लो डाउन हो गया है और हमने इसमें एक रिवर्सल की अपॉर्चुनिटी आगे ढूंढनी चाहिए। तो आगे बढ़ने से पहले और स्ट्रैटेजी पे जाने से पहले मैं आपको ये बता दूं कि MACD पे जो हम ये स्ट्रैटेजी बना रहे हैं, इस वीडियो को हम डिस्कस कर रहे हैं, ये स्ट्रैटेजी सिर्फ macd indicator पे नहीं करेगी काम, ये RSI पे भी काम कर सकती है और बाकी के स्टोकास्टिक इंडिकेटर्स जो होते हैं आप उन पे भी इनको अप्लाई कर सकते हैं। तो ये तब भी आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट देंगी, ठीक है। तो आप इनको खुद बैक टेस्ट करके देख सकते हैं मल्टीपल अदर स्टोकास्टिक इंडिकेटर्स में भी। तो चलते हैं आगे। तो बाकी इंडिकेटर्स की तरह जैसा कि मैंने आपको RSI video में बताया था, उसकी तरह हम इसमें सिर्फ डाइवर्जेंस के बेसिस पे हम ट्रेड नहीं करेंगे, इसे भी हम कंबाइन करेंगे विद price action, जिसमें डाइवर्जेंस बस एक कॉन्फर्मेशन का काम करेगा। तो जो स्टेप्स हम फॉलो करेंगे वो इस तरह हैं। पहला स्टेप है आप अपने डाइवर्जेंस को आइडेंटिफाई करो चार्ट्स पे। दूसरा है जब डाइवर्जेंस फॉर्म हो जाता है उसके बाद उस एग्जैक्ट स्पॉट पे हम price action में चेक करेंगे कि क्या कोई ट्रेंड चेंज का सिग्नल हमें मिल रहा है कि नहीं, या फिर ट्रेंड में वीकनेस स्पॉट हो रही है या नहीं, जिससे ये कंफर्म हो जाए कि जो ये डाइवर्जेंस है वो रियल है, फेक आउट नहीं है। तो इसको हम आके चार्ट पे देखते हैं। तो जैसा कि आपको इस चार्ट पे आप देख सकते हैं, बैंक निफ्टी का चार्ट है, 28 सितंबर को आप अपने चार्ट पे खोल के भी देख सकते हैं। 29 सितंबर से पहले ये प्राइस जो है एक डाउन ट्रेंड में चल रहा था, एक क्लियर कट डाउन ट्रेंड चल रहा था। इसमें lower lows, lower highs, lower lows बनती जा रही थी और एक पॉइंट पे आप देख सकते हो यहाँ पर इस टाइम पे अगर आप मार्केट को ऑब्जर्व करते हैं तो इसने एक लोअर हाई बनाया हुआ है। तो हमने इस प्राइस पॉइंट्स को ज्वाइन किया और हम MACD indicator पे करस्पॉन्डिंग एग्जैक्ट पॉइंट्स पे MACD ने एक हायर लो बनाया हुआ है। तो ये एक RSI divergence है। इससे हमें इनिशियल सिग्नल मिल गया कि जो मोमेंटम है वो स्लो डाउन हो रहा है और there could be a potential price reversal. तो इसके साथ साथ हम इसको price action के साथ कैसे कंफर्म करेंगे, तो हम इसमें एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लेते हैं, जैसा कि हमने यहाँ पर करा हुआ है ऑलरेडी। ये मैंने पिक्चर लिया हुआ है, ये एग्जैक्ट चार्ट नहीं है इसलिए इतना ही है, इसमें इतना ही दिखाई दे रहा है आपको चार्ट पे। आप खुद अपने चार्ट पे भी इसको ऑब्जर्व कर सकते हैं। इसमें आपने एक ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर दी है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक बुलिश price action जो है प्राइस बना रहा है। यहाँ पर एक बुलिश हैमर, एक मारूबोजू टाइप कैंडल यहाँ पर बनी हुई है। इसने एक लॉन्ग विक्स से रिजेक्शन लिया हुआ है लोअर प्राइसेस का यहाँ पर ऑलरेडी। इससे हमें पहले इनिशियल पहला इंडिकेशन हमें क्या मिला, हमें डाइवर्जेंस का इंडिकेटर मिल गया। दूसरा हमें ये मिला कि यहाँ पर एक बुलिश प्राइस एक्शन कंटिन्यूअली बन रहा है, नीचे से प्राइस लोअर लेवल्स का रिजेक्शन हो रहा है। और तीसरा कंफर्मेशन हमें ये मिल गया जब इसने ट्रेंड लाइन को इसने ब्रेक कर दिया। जब इसने ट्रेंड लाइन को ब्रेक करा, आप चार्ट पे वॉल्यूम भी चेक कर सकते हैं, विद वॉल्यूम्स अगर इसने चार्ट को इसको ब्रेक करा तो आपके पास मल्टीपल कॉन्फर्मेशन हो गए। आपकी जो प्रोबेबिलिटी है ट्रेड के सक्सेसफुल होने की वो भी इस वजह से जो है एक्यूरेसी इंप्रूव हो जाती है। यहाँ से अगर आप बाई करते हैं इस कैंडल पे तो देखिए आप इतना बड़ा मूव इस पर कैप्चर कर सकते हैं। I hope divergence को प्राइस से कैसे हमने कंबाइन करना है ये आपको अभी तक समझ आ रहा होगा। इसके बाद हम और एग्जांपल्स देखेंगे। तो इसके बाद क्वेश्चन आता है कि हमने डाइवर्जेंस को पहले आइडेंटिफाई क्यों करना है, सिर्फ हम प्राइस एक्शन से क्यों नहीं ट्रेड कर रहे हैं। तो इसका रीज़न है नंबर 1, क्योंकि ये हमें अर्ली सिग्नल दे रहा है पॉसिबल रिवर्सल का, जो अभी तक प्राइस ने भी एक्शन नहीं किया है, नहीं दिखाया है, वो हमें ये पहले ही हमें अवेयर कर दे रहा है कि ऐसा सिचुएशन आ सकती है कि प्राइस जो है वो रिवर्स हो सकता है। जैसा कि इस चार्ट पे हम देख सकते हैं, ये लोअर लो बना रहा है, लेकिन अभी तक हम इसने ये जो बुलिश कैंडल्स हैं ये नहीं फॉर्म करी थी। इसने हमें अलर्ट पहले कर दिया कि हाँ ये डाइवर्जेंस बन चुका है और यहाँ से रिवर्स हो सकता है। तो हम अलर्ट हो गए कि हम अगर बुलिश प्राइस एक्शन अगर स्पॉट करते हैं, ट्रेंड लाइन ब्रेक होती है, तो तब जाके हम एंटर करेंगे। तो इसने हमें फ्रॉम डाइवर्जेंस ये पहले ही बता दिया कि प्राइस जो है रिवर्स कर सकता है, तो आप एक रिवर्सल की अपॉर्चुनिटीज़ यहाँ पर ढूंढिए। तो दूसरा रीज़न ये है कि अगर प्राइस एक्शन के साथ डाइवर्जेंस भी अकर कर रहा है तो ये कंफर्म हो जाता है और एक बेटर क्वालिटी ट्रेड बन जाता है, जिसकी सक्सेस की प्रोबेबिलिटी भी इन्हांस हो जाती है। तो इसके बाद मैं आपको एक और एग्जांपल मैं आपको दिखा देता हूँ। तो ये है एक्सिस बैंक का चार्ट।
ये है अभी सितंबर का ही 1 our time frame का ये चार्ट है, इसको भी आप स्पॉट कर सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं एक हायर हाई प्राइस ने बनाया हुआ है, एक बुलिश price action है इसमें। करस्पॉन्डिंग आप देख सकते हो इसने लोअर हाई MACD ने बनाया हुआ है। तो इससे क्या कंफर्म हो जाता है, क्या हमें पता चल जाता है, ऑल्दो ये प्राइस ऊपर जा रहा है लेकिन हम तैयार हो सकते हैं कि हाँ एक पॉसिबल जो है रिवर्सल प्राइस का आ सकता है। इसके बाद हम दो तरह से इसमें एंट्री ले सकते हैं। सबसे पहले ये डाइवर्जेंस आपने स्पॉट कर लिया 1 आवर के चार्ट पे, इसमें एंट्री लेने का एक फर्दर स्ट्रैटेजी क्या रहती है कि हम इसमें इस डाइवर्जेंस को स्पॉट करने के बाद हम जो है इन कैंडल्स के अंदर जाएंगे। अब हम इन कैंडल्स के अंदर कैसे जाएंगे, ये 1 आवर का टाइम फ्रेम है तो हम इसमें एक शॉर्टर टाइम फ्रेम में सेम price action को ओपन करेंगे तो वहाँ पर कुछ और ही दिखाई दे रहा होगा। इस price action को हमने यहाँ पर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे खोल दिया है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं MACD यहाँ पर तो हवा में दिखाई दे रहा है आपको, लेकिन ये MACD जो ये लाइंस हैं ये हमने 1 आवर पे ड्रॉ करी हुई थी, ठीक है। तो 1 आवर पे डाइवर्जेंस है। तो अब हम इस पर हम एंट्री पॉइंट्स ढूंढेंगे स्मॉलर टाइम फ्रेम पे। तो हम ये 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आए तो इस पॉइंट पे हम देख सकते हैं। अब हम price action में सर्च करेंगे कि हम कैसे इस पर एंट्री ले सकते हैं। तो यहाँ पर हम प्राइस को ऑब्जर्व करेंगे और एक ये धीरे धीरे इसमें मोमेंटम स्लो डाउन होता हुआ हमें दिखाई दे रहा है, तो हम एक इसमें ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर देंगे। और ये एक इम्पॉर्टेंट लेवल था, इसका जोन था जहाँ पर से यहाँ पर इसने पहले काफ़ी रेजिस्टेंस लिया हुआ है, तो ये एक इंपॉर्टेंट जोन बन जाता है। डिसेंडिंग ट्रायंगल आपको फॉर्मेशन बनती हुई यहाँ पर दिखाई देगी, ठीक है। अब ये डिसेंडिंग ट्रायंगल का जब ये ब्रेकआउट देगा विद वॉल्यूम, तब आपका जो ट्रेड है वो एडिशनली कंफर्म हो जाएगा। आपके पास डाइवर्जेंस का सपोर्ट है on a larger time frame और on a smaller time frame आपको ये ट्रायंगल पैटर्न का ब्रेकआउट दे रहा है, तो आप इसमें एक शॉर्ट पोजीशन लेंगे तो आप इजीली देखिए कितना सारे आपको मूव कैप्चर करने का मौका यहाँ पर मिल रहा है। तो इस तरह से हम कंबाइन करेंगे डाइवर्जेंस को विद price action. जब हम लार्जर टाइम फ्रेम पे हम डाइवर्जेंस को स्पॉट करते हैं, उसके बाद स्मॉलर टाइम फ्रेम पे हम price action को ऑब्जर्व करके इसमें पैटर्न्स डिस्कवर करके उसमें फिर लॉन्ग या फिर शॉर्ट पोजीशन बना सकते हैं अकॉर्डिंगली। I hope इस वीडियो से आपकी ट्रेडिंग जर्नी में वैल्यू ऐड हुई होगी। अगर आप नेक्स्ट किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं हमें। अगर आपको वीडियो पसंद आया, इतनी डिटेल में मैंने आपको एक्सप्लेन किया है macd indicator, I hope आप इस इंडिकेटर पे एक्सपर्ट बन चुके होंगे। आप खुद भी अब जाके चार्ट पे प्रैक्टिस कर सकते हैं इस इंडिकेटर को और इसके एंट्रीज को आप चेकआउट कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो उस वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसा ही कंटेंट देखते रहने के लिए subscribe to Trade Ed. I will see you guys in the next video. Till then take care.